अगर आपने अपनी ग्रेजुएशन टीयर वन कॉलेज से करी है तो आप कैट, जैट, आईएफटी दे सकते हो। ज्यादातर आईआईटीएंस जो होते हैं वो यही एग्जाम देते हैं। अगर आपने टीयर टू या टीयर थ्री कॉलेज से करी है ग्रेजुएशन तो आप सारी mba exam दे सकते हैं। कौन से कौन से होते हैं? nmat जो कि एक स्पीड बेस्ड एग्जाम है, अक्टूबर से लेकर दिसंबर तक होता है, सेवेंटी फाइव डेज में से कभी आप दे सकते हो। Join learn for exam if you really want to crack nmat. CAT जो कि एप्टीट्यूड बेस्ड टेस्ट है, मोस्ट कॉम्पिटिटिव एग्जाम है, नवंबर के लास्ट संडे में होता है। आईएफटी एप्टीट्यूड टेस्ट है, toughest to clear all the sections and after one week of CAT होता है। snap एक स्पीड बेस्ड एग्जाम है और बहुत छोटू सा एग्जाम है, मिड दिसंबर से जनवरी तक चलता है, दो अटेम्प्ट आप दे सकते हो। माई कैट एप्टीट्यूड टेस्ट है, जोड़ी में चलता है, या तो जैट देना पड़ेगा साथ में या तो कैट देना पड़ेगा, और ये दिसंबर से जनवरी में होता है, टू अटेम्प्ट आप इसके भी दे सकते हो। जैट जो कि एप्टीट्यूड टेस्ट है, सेकंड मोस्ट कॉम्पिटिटिव एग्जाम है आफ्टर कैट, जनवरी के फर्स्ट वीक में होता है। स्पीड बेस्ड एग्जाम टेस्ट है, जीके आती है, सबसे ज्यादा यूपीसी, यूपीएससी एस्पिरेंट्स देते हैं, जनवरी में होता है। cmat स्पीड बेस्ड टेस्ट है, इजी एग्जाम है विद फ्यू टॉप कॉलेजेस, जनवरी में होता है। एसआरसी जीबीओ एप्टीट्यूड टेस्ट है, only one DU college SRCC आता है, फरवरी में होता है। एमएससीटी स्पीड बेस्ड टेस्ट है, भगवानी मालिक का कब होगा क्या होगा पता नहीं।